भारतीय परंपरा में विवेकवाद इस शब्द का उपयोग बड़े पैमाने पर हुआ है। Rationalism, बुद्धि प्रामाण्यवाद ये आधुनिक शब्द है। डॉक्टर बर्ट्रांड रसेल ये बहुत बड़े वैज्ञानिक थे, फिलोसोफर, तत्वज्ञ थे। Rationalism और डॉक्टर बर्ट्रांड रसेल, इनका नाम साथ-साथ में लिया जाता है आधुनिक जगत में। लेकिन भारतीय परंपरा में ये ब्राह्मण परंपरा है, तत्वज्ञों की परंपरा है, इसको विवेकवादी परंपरा ऐसा कहा गया। और ये विवेकवाद रखने वाले, लोगों को बताने वाले या उस ढंग से जीने वाले जो लोग थे उनको चार्वाक कहा गया है। ये चार्वाक परंपरा रही है। चार्वाक कोई एक ब्राह्मण नहीं था, जो भी विवेकवादी ब्राह्मण होता था, विद्वान होता था और वो इस परंपरा को मानता था, उसको चार्वाक कहा जाता था। ये चार्वाक परंपरा की एक विशेषता ये थी, ये किसी भी चीज को प्रमाण नहीं मानते थे। यानी किसी ने कहा है, वेदों ने कहा है, या फिर किसी ने कहा है, किसी ऋषि मुनि ने कहा है, इसलिए नहीं मानते थे। वो हमेशा जो सच है, जो हमें पता है, जिसको हम जांच सकते हैं, जान सकते हैं, ऐसी ही चीजें अपने जीवन में स्वीकारते थे। उन्होंने विवेकवाद की एक परंपरा जो निर्माण की, उसमें माना जाता था कि प्रत्यक्ष प्रमाण, डायरेक्ट प्रूफ, और उसके आधार पर जो अनुमान किया जाता है, जो तर्क किया जाता है, उसको विवेकवाद ऐसा कहते हैं। एक उदाहरण से मैं शुरुआत करूंगा तो आपको अच्छे ढंग से ध्यान में आएगा कि ये विवेकवाद क्या होता है। आप एक जंगल में भटक गए हो, अकेले हो, शाम का समय हो रहा है, आपको मालूम है कि एक डेढ़ घंटे बाद अंधेरा होने वाला है, यहां बहुत ही डरावने जानवर है, ये जानवर आपको खाकर खत्म कर सकते हैं। आपके मन में बहुत बड़ा डर आपको लग रहा है, जाने के लिए रास्ता नहीं मिल रहा है। ऐसी अवस्था में कुछ दूरी पर, शायद एक किलोमीटर दूरी पर आपको धुआं दिखता है। केवल धुआं दिखते ही आपको बहुत आनंद होता है। यानी आपको दिखा क्या? केवल एक धुआं। थोड़ी देर में उसके ही थोड़ा सा पास में दूसरा धुआं का, तीसरा धुआं, ऐसा धुआं ऊपर ऊपर आ रहा है और आप देख रहे हो उसको। आपको मन से बहुत आनंद हो जाता है।
क्यों आनंद होता है कि आपको मालूम है कि अगर वहां धुआं है तो उसके पीछे अग्नि होनी चाहिए। अग्नि के बिना धुआं का अस्तित्व नहीं हो सकता है। अग्नि के बिना धुएं का अस्तित्व नहीं हो सकता है। अग्नि के बिना धुएं का अस्तित्व नहीं हो सकता है, ये आपको बहुत अच्छे ढंग से मालूम है। यानी जहां जहां धुआं होगा उसके पहले उसके नीचे अग्नि होनी चाहिए। अभी ये अग्नि दो प्रकार की हो सकती है। जंगल में लग गई अग्नि, आग लग गई, तो ये जो आग जंगल में लगती है वो कंट्रोल्ड नहीं होती है। आइदर वो आग भड़कते जाती है, बढ़ते जाती है, बुझते जाती है। आप देख रहे हो, गए दस मिनट से देख रहे हो, लगातार उतना ही धुआं ऊपर आ रहा है। इसका मतलब है ये कंट्रोल्ड आग है, कोई तो भी इस आग को नियंत्रित कर रहा है। और आपको पता है कि पूरे प्राणी सृष्टि में केवल आग को नियंत्रित करने का सामर्थ्य मानव में है, मानुष में है, इंसान में है। आपको मालूम है कि वहां कोई तो भी आग जला रहा है। अब ये आग एक नहीं है, क्योंकि वहां एक धुआं, दूसरा धुआं, तीसरा धुआं, चौथा धुआं आप देख रहे हो। इस पर से आप कल्पना करते हो कि शाम का समय है, शायद वहां पर गांव होना चाहिए, चार पांच घरों में चूल्हा लगा होगा, इसलिए ये चार पांच जगह पर धुआं दिख रहा है। यानी इसका मतलब वहां गांव होना चाहिए, वहां लोग होने चाहिए। और आपको एकदम मन से आनंद होता है, क्योंकि आपको पता है एक किलोमीटर अंदर अगर मैं जा पाऊं तो वहां जाने के बाद मुझे खाने को भी मिलेगा, रहने के लिए भी जगह मिलेगी, प्राणियों से संरक्षण मिलेगा और मैं जिंदा रह पाऊंगा। अभी आपने केवल धुआं देखा है, यहां प्रत्यक्ष प्रमाण, डायरेक्ट प्रूफ है धुआं। धुएं के आधार पर आप कल्पना करते हो कि वहां अग्नि होना चाहिए, यह आपका अनुमान है। वहां अगर अग्नि होना चाहिए तो यह अग्नि कंट्रोल्ड है, इसका मतलब वो इंसान ने ही जलाया हुआ अग्नि होना चाहिए। यहां तीन चार धुएं दिख रहे हैं, इसका मतलब वहां गांव होना चाहिए, घर घर में चूल्हा जलता होगा और इस कारण वहां पर पूरी की पूरी एक मनुष्य बस्ती है। इस निष्कर्ष तक आप पहुंच जाते हो, इसको कहते हैं विवेकवाद। यहां में जो प्रत्यक्ष प्रमाण है और उसके आधार पर जो अनुमान करते हो आप, तर्क करते हो, ये काल्पनिक तर्क नहीं होता है। हमेशा ये अनुमान आपका पुराना अनुभव होता है, प्रत्यक्ष प्रमाण होता है। कहने का मतलब आप धुएं पर से अग्नि तक पहुंच रहे हो, इसका कारण ही वो है कि बचपन से आप देखते आए हो कि जहां भी अग्नि होता है उसके साथ में धुआं ऊपर उठता है।
लोग घर घर में शाम को चूल्हा जलाते हैं, ये भी आपका केवल अनुमान नहीं है। धुआं देखने के बाद उस अनुमान तक आप पहुंचे हो क्योंकि ये आपका पूर्वानुभव है, पहले आपने ये अनुभव ले चुके हो, इसके आधार पर वहां तक पहुंचे हो। तो यहां पर जो हम अनुमान करते हैं वो भी वास्तविकता के आधार पर अनुमान करते हैं, आपके पूर्वानुभव के आधार पर अनुमान करते हैं, वो केवल काल्पनिक नहीं होता। प्रत्यक्ष प्रमाण अधिक अनुमान, इसका सही माने में अर्थ होता है कि अभी का प्रत्यक्ष अनुमान प्लस पुराना प्रत्यक्ष अनुमान प्लस पुराना प्रत्यक्ष अनुमान, प्रत्यक्ष अनुभव प्रमाण, इसके आधार पर आप अनुमान करते जाते हो, सच्चाई तक पहुंचते जाते हो और उसको स्वीकारते हो। इसको कहते हैं विवेकवाद, बुद्धि प्रामाण्यवाद, Rationalism आधुनिक जमाने में। ये चार्वाक ब्राह्मणों की जो परंपरा थी, बहुत समृद्ध परंपरा भारत में थी, लेकिन इनका कोई साहित्य डायरेक्टली उपलब्ध नहीं है। इसका कारण क्या है? इस परंपरा को इस भारतवर्ष से खत्म किया गया था। इसका आखिरी उदाहरण आपको महाभारत में मिलता है। आज जो भी चार्वाक के बारे में जानकारी भारत में उपलब्ध है वो केवल उनके बारे में जो बुरा लिखा गया अनेक ग्रंथों में उसके आधार पर उपलब्ध है। यानी उन पर जो टीका की गई, उनको कोसा गया, उनके ऊपर भला बुरा कहा गया चार्वाकों के बारे में, उसके आधार पर एक्चुअली चार्वाक परंपरा क्या होनी चाहिए इसका अंदाज हम लगा सकते हैं और उसके आधार पर तब की चार्वाक परंपरा क्या हो सकती है समझ लेने का प्रयास कर सकते हैं। और ये काम बहुत अच्छे ढंग से आह साळुंके नाम के डॉक्टर आह साळुंके नाम के महाराष्ट्र के एक विद्वान हैं, उन्होंने बहुत अच्छे ढंग से किया है और लोगों तक चार्वाक बड़े पैमाने पर पहुंचाया है। चार्वाक पर एक बहुत सुंदर नाटक भी था, विद्याधर पुंडलिक जी, उन्होंने वो नाटक किया था, मैंने वो देखा था, बहुत सुंदर नाटक था। लेकिन ये परंपरा का आखिरी जो उल्लेख है वो हमको महाभारत में मिलता है। जब महाभारत में युद्ध खत्म हुआ, पांडव ये युद्ध जीत गए, पांडव ये युद्ध जीत गए। युद्ध जीतने के बाद में उन्होंने एक यज्ञ का आयोजन किया। यज्ञ के आयोजन का उद्देश्य ही था विजय जो प्राप्त हुई है उसके लिए ये यज्ञ था। नेचुरली इसमें बहुत लोग मारे गए थे, बहुत क्षत्रिय मारे गए थे, लेकिन ब्राह्मण युद्ध नहीं करते थे इसलिए वो जिंदा थे। ये जब सब प्रोग्राम चल रहा था उसमें ब्राह्मणों का भोजन चल रहा था और तभी एक ब्राह्मण वहां पर आए। ये चार्वाक ब्राह्मण थे। चार्वाक भी जन्म से ब्राह्मण होते थे। उन दिनों में जो भी विद्वत्ता की परंपरा थी, ज्ञान की परंपरा थी, वो ब्राह्मणों में ही थी। बाकी लोगों को अध्ययन करने का, विद्वान बनने का, इस ढंग से ये परंपरा को चलाने का अधिकार ही नहीं था, इसलिए चार्वाक ब्राह्मण ही थे।
उस जमाने में ये मान्यता थी कि अगर कोई भी ब्राह्मण किसी राजा को सवाल पूछे तो राजा ने कंपलसरी उसका जवाब देना चाहिए। अगर कोई राजा इस सवाल का जवाब देने के लिए असमर्थ होता है तो उसको, उसने अपना राज छोड़कर निकल जाना चाहिए। यह मान्यता थी। और युधिष्ठिर राजा पांडवों के बड़े भाई राजगद्दी पर बैठे थे, वो राजा थे। उनको इस ब्राह्मण ने, चारवाक ने, जो आखिरी का ब्राह्मण था, उसने सवाल पूछा। आरवी, आखिरी का चारवाक ब्राह्मण, उसने सवाल पूछा, राजे आप ये यज्ञ कर रहे हो, किस लिए कर रहे हो? नम्रता से जवाब दिया युधिष्ठिर जी ने कि ये यज्ञ मैं कर रहा हूं इसलिए कि हम पांडवों का विजय हुआ है, सत्य का विजय हुआ, इसलिए इस विजय के उपलक्ष्य में ये हमारा यज्ञ है। बोले विजय को आप इतने अच्छे ढंग से निभा रहे हो, आनंद वगैरह वगैरह व्यक्त कर रहे हो, तो इसमें इस विजय में आनंद व्यक्त करने जैसा क्या बात है? आनंद व्यक्त करने जैसी क्या बात है? आपके काफी पुत्र मारे गए, आपके पुत्रवधू विधवा हुई है, आपके चचेरे भाई मारे गए बहुत से, आपके चचेरे भाई भाइयों के जो पुत्र वधुएं हैं वो भी विधवा हो चुकी है, आपके जो सेनापति थे, सैनिक थे, उनमें से काफी लोग मारे गए, विधवाएं अभी तक बिखल, बिखल, विधवाएं अभी तक रो रही हैं, अपना दुख व्यक्त कर रही हैं, और आप यहां विजय कर रहे हो, विजय का उत्सव मना रहे हो। युधिष्ठिर धर्मराज सवालों के जवाब देने का प्रयास कर रहा था। एक एक सवाल ये चारवाक दाग रहा था। सवालों के जवाब देना बड़ा मुश्किल हो रहा था और जो ब्राह्मण भोजन कर रहे थे उनको डर लग रहा था कि कहीं ये राजा सवालों का जवाब न देने के कारण अपना राज छोड़कर न चला जाए। इसलिए उन ब्राह्मणों ने खड़े होकर युधिष्ठिर राजा को समझाने का प्रयास किया। उन्होंने कहा कि ये जन्म से ब्राह्मण है, लेकिन ये कर्म से ब्राह्मण नहीं, ये चारवाक है, ये वेदों को नहीं मानता है। जो वेदों को नहीं मानता है उसको ब्राह्मण रहने का अधिकार नहीं है, इसलिए आप इसके सवालों का जवाब नहीं दे। आपको इसके सवालों का जवाब देना कंपलसरी नहीं है, आपकी इसकी जरूरत नहीं है, आपने इसे सवालों का जवाब नहीं देना चाहिए। युधिष्ठिर राजा कहने लगे, ऐसा कैसा होगा, ब्राह्मण है, उनके सवालों का तो जवाब मुझे देना ही चाहिए।
जब उन्होंने देखा कि युधिष्ठिर राजा इन सवालों के जवाब के चक्रव्यूह में अटक जाएगा, तब उन्होंने उन, उन ब्राह्मणों में से एक ब्राह्मण ने एक क्षत्रिय के म्यान से तलवार निकाली और ये जो आखिरी का चार्वाक ब्राह्मण था वो तलवार उसके गर्दन पर चलाई और उसका सिर उड़ा दिया। आखिरी का चार्वाक वहां मारा गया। उसके बाद में किसी चार्वाक का उल्लेख आगे के साहित्य में नहीं मिलता है, इसलिए चार्वाक परंपरा पूरी तरह से भारत से खत्म हो गई थी। लेकिन इनके बारे में जो भला बुरा कहा गया, इसके आधार पर ये चार्वाक परंपरा क्या थी, ये विवेकवाद भारत में क्या था, ये हमको पता चलता है और उसके आधार पर उसके ऊपर हम बातचीत कर सकते हैं।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए और नोटिफिकेशंस पाने के लिए कृपया बेल आइकन दबाएं।